गुड मॉर्निंग साथियों, Saraswati Career Point में आप सभी का स्वागत है। डेली Current affairs हमारे डेली सीरीज। I hope आप लोग प्यार से पढ़ रहे होंगे, ध्यान से पढ़ रहे होंगे। चलिए आज भी शुरू करते हैं आज का Current affairs. उससे पहले अपने फ्रेंडों को लाइक और शेयर जरूर करना। किस देश ने अंगारा ए फाइव स्पेस रॉकेट को लॉन्च किया है? तो ये रूस ने किया है। रूस की अंतरिक्ष एजेंसी रोस्को रोस्कोस्मोस ने अंगारा ए फाइव स्पेस रॉकेट का सफल परीक्षण किया है। अंगारा रॉकेट रूस को भूस्थिर परिक्रमा उपग्रह को लॉन्च करने में सक्षम बनाएगा और यह रॉकेट पर्यावरण के अनुकूल ईंधन का उपयोग करता है। रूस ये एशिया और यूरोप महाद्वीप में, यूरोप महाद्वीप में है और कुछ बाकी एशिया महाद्वीप में भी स्थित है, ठीक है। और राजधानी इसका मास्को है, करेंसी रूबल। राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन, प्रधानमंत्री मिखाइल मिशुस्तीन है। यूराल पर्वत एशियाई रूस को यूरोपीय रूस से अलग करती है और रूस की संसद का नाम है ड्यूमा। किस राज्य की सरकार ने अम्मा मिनी क्लिनिक योजना को शुरू किया है? तो ये तमिलनाडु ने किया है। तमिलनाडु के मुख्यमंत्री के पलानीस्वामी ने अम्मा मिनी क्लिनिक योजना की शुरुआत की है। इस योजना का उद्देश्य जन स्वास्थ्य बुनियादी ढांचे को मजबूत करना है और ये क्लिनिक उन इलाकों में खोले जाएँगे जहां बड़ी संख्या में गरीबी गरीब आबादी निवास करती है और वहां पर प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र नहीं है। तमिलनाडु, राजधानी चेन्नई, मुख्यमंत्री के Palaniswami all India Anna Dravida Munnetra Kazhagam party से हैं। गवर्नर बनवारी लाल पुरोहित, मुख्य न्यायाधीश अमरीश्वर प्रताप शाही हैं। तीन पड़ोसी राज्य हैं, केरल, कर्नाटक और आंध्र प्रदेश। लोकसभा की सीट उनचालीस है, राज्यसभा की अट्ठारह और विधानसभा की दो सौ चौंतीस सीटें हैं। किस बैंक ने डिजिटल भुगतान ऐप डाक पे को लॉन्च किया है? तो ये आई बी I P P B bank ने, ठीक है, Indian post payment bank, India post payment bank यानी I P P B ने डाक विकास के साथ मिलकर पूरे भारत में डिजिटल वित्तीय सेवाएं प्रदान करने के लिए इस सेवा को शुरू किया है। इस ऐप के तहत ग्राहकों को आसान डिजिटल लेन देन और अन्य बैंकिंग और डाक सेवाओं को उपलब्ध कराया जाएगा। I P B, I P P B यानी इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक एक सितंबर 2018 को स्थापना हुआ था। मुख्यालय नई दिल्ली में है। इसके एमडी एंड सीईओ हैं जे वेंकट रमू और परमानेंट ऑर्गेनाइजेशन यानी इसका पेरेंट कंपनी है तो ये है India post. L and P ने वित्त वर्ष 2020-21 में भारत की जीडीपी कितने प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया है? तो ये minus seven point seven percent. L and P global rating ने वित्त वर्ष 2020-21 के लिए जारी भारत की जीडीपी अपने पूर्वानुमान 9% ऋणात्मक में संशोधित कर सात माइनस सेवन पॉइंट सेवन यानी सात दशमलव सात प्रतिशत ऋणात्मक कर दिया है। और क्रिसिल ने चालू वित्तीय वर्ष 2020-21 के लिए सितंबर 2020 में जारी पूर्वानुमान नौ से यहाँ से घटा के इसने सेवन पॉइंट सेवन करने की उम्मीद जताई है। जीडीपी के बारे में आप जानते हैं, किसी भी देश या राष्ट्र के उत्पादित समस्त वस्तुओं या सेवाओं का मूल्य कोई सकल घरेलू उत्पाद या जीडीपी कहते हैं, ठीक। एल एंड पी अमेरिका की ट्रेडिंग कंपनी है। 1917 में इसकी स्थापना हुआ था, मुख्यालय न्यूयॉर्क यूएसए में। संस्थापक थे इसके जेम्स मैकग्र और सीईओ हैं डाउगल्स पीटरसन। 16 दिसंबर 2020 को विजय दिवस का कौन सा संस्करण मनाया गया? तो यह उनपचासवां संस्करण। भारत में हर साल 16 दिसंबर को विजय दिवस के रूप में मनाया जाता है, ठीक है। भारत में विजय दिवस 16 दिसंबर को मनाया जाता है। भारत पाकिस्तान के बीच 3 दिसंबर को युद्ध शुरू हुआ था और 1971 का युद्ध 13 दिनों तक चला और 16 दिसंबर को पाकिस्तान द्वारा आत्मसमर्पण करने के बाद इसकी समाप्ति की आधिकारिक घोषणा की गई। इसके उपलक्ष्य में 16 दिसंबर को विजय दिवस पाकिस्तान पर भारत की विजय में भारत भारतीय वीर पुरुष पुरुषों की सेवा, वीरता और बलिदान को याद करने के लिए मनाया जाता है। और इसी युद्ध के बाद बांग्लादेश एक स्वतंत्र राष्ट्र बन गया था। स्वदेशी अपतटीय जहाज परियोजना के तहत पांचवें और अंतिम अपतटीय जहाज आईसीजीएस सक्षम को लॉन्च किया गया है। इस जहाज का निर्माण किसने किया? तो गोवा शिपयार्ड लिमिटेड ने, ठीक। स्वदेशी अपतटीय जहाज परियोजना के तहत पांच भारतीय तटरक्षक जहाजों को लॉन्च करना था, ठीक है। तो वो पांच हैं ICGS, Indian coast guard service ICGS का फुल फॉर्म होता है, ठीक है। सचेत दूसरे में है, सुजीत तीसरा, सार्थक चौथा, सजग और पांचवा सक्षम, ठीक है। इन जहाजों का निर्माण युद्ध जैसी स्थिति से निपटने और सैन्य शक्ति और अधिक मजबूत बनाने के लिए किया गया, ठीक है। देश के पहले कैलाश मानसरोवर भवन का उद्घाटन किस शहर में किया गया? तो यह गाजियाबाद उत्तर प्रदेश में, ठीक है। गाजियाबाद उत्तर प्रदेश में स्थित है ये भवन, ठीक है। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने राज्य में पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए देश के पहले कैलाश मानसरोवर भवन का उद्घाटन किया है। किस संगठन ने 2020 में चैंपियंस ऑफ द अर्थ पुरस्कार को, जो पुरस्कार है उसकी घोषणा की है? तो UNEP, United Nation Environment Programme, इसका फुल फॉर्म होता है। संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम ने साल 2020 के चैंपियंस ऑफ अर्थ अवार्ड से छह पुरस्कार की इसके जो छह पुरस्कार हैं उनकी घोषणा की है। तो यूएन यानी संयुक्त राष्ट्र संघ का सर्वोच्च पर्यावरण सम्मान है, ठीक है। और यह पुरस्कार अधिक से अधिक लोगों को प्रकृति के लिए कार्य करने या प्रेरित और प्रोत्साहन करने के लिए चैंपियंस ऑफ़ अर्थ पुरस्कार प्रदान किया जाता है। 2020 में champion of the earth award छह व्यक्तियों को प्रदान किया गया जो विजेता हैं। पॉलिसी लीडरशिप के लिए फिजी के प्रधानमंत्री फ्रैंक बेनिमारा इनको दिया है। दूसरे हैं याकोबा सौदोगो, इन्हें दिया गया है। तीसरा है इंस्पिरेशन एंड एक्शन के लिए निमांटे नेक्यूमो को, नैनक्यूमे को, ठीक है। और साइंस एंड इनोवेशन के लिए डॉक्टर फेबियन लेंडर्स लेंडर्स को, डॉक्टर फेबियन लेंडर्स को साइंस एंड इनोवेशन के लिए। इंटरप्रेटर इंटरप्रेन्योर विजन के लिए मिंडी लुबेर को और life time achievement award professor Robert D Bullard को। Oral health care brand Colgate के नए ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? तो ये कियारा आडवाणी को बनाया है। कियारा आडवाणी भारतीय अभिनेत्री हैं और कॉलगेट अमेरिका की कंपनी है। फोर्ब्स द्वारा जारी रिपोर्ट में सबसे अधिक कमाई करने वाली सेलिब्रिटी कौन बनी? तो ये काइली जेनर। फोर्ब्स ने साल 2020 में सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली सेलिब्रिटी की लिस्ट जारी की है और इस लिस्ट में टॉप पर अमेरिकी टीवी स्टार काइली जेनर रही है। फोर्ब्स इंक, फोर्ब्स इनकॉर्पोरेट अमेरिका की प्रकाशन एवं मीडिया कंपनी है। 15 सितंबर 1970 को स्थापना हुआ था। मुख्यालय न्यूयॉर्क में है। किसने गोल्डमैन पर्यावरणीय पुरस्कार 2020 जीता है? तो पोल सिंह टवा ने, ठीक। पोल सिंह टवा को यह पुरस्कार प्राकृतिक संसाधनों के प्रबंधन में उनके द्वारा दिए गए प्रयासों के लिए दिया गया है। किस देश ने भारत के स्वच्छ गंगा मिशन के साथ समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है? तो ये नॉर्वे ने। Norway institute of bio economy research यानी निबियो एनआईबीआईओ ने भारत में कीचड़ प्रबंध ढांचे के विकास के लिए स्वच्छ गंगा राष्ट्रीय मिशन एनएमजीसी के थिंक टैंक सी गंगा के साथ एक समझौता ज्ञापन हस्ताक्षर किए हैं और इस पहल से, इस पहल के माध्यम माध्यम से नॉर्वे भारत के साथ विशेष रूप से जलवायु परिवर्तन और पर्यावरण के संरक्षण की रोकथाम में संबंधों को मज़बूत करेगा। नॉर्वे यूरोप महाद्वीप में स्थित है, राजधानी ओस्लो, करेंसी नॉर्वेजियन क्रोन और प्रधानमंत्री अर्ना सोलबर्ग।
किस संगठन ने वर्ष 2020 2021 को सतत विकास के लिए रचनात्मक अर्थव्यवस्था का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष, ठीक है, सतत विकास के लिए रचनात्मक अर्थव्यवस्था का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष 2021 को किस संगठन ने घोषित किया है? तो यूनेस्को ने, ठीक है। यूनेस्को का फुल फॉर्म होता है United Nations Educational Scientific and Cultural Organization, Hindi में संयुक्त राष्ट्र शैक्षिक वैज्ञानिक एवं सांस्कृतिक संगठन। 16 नवंबर 1945 को इसका गठन हुआ था। पेरिस फ्रांस में यूनेस्को का मुख्यालय है और अध्यक्ष है Audrey Azoulay. To win your battles stay alive पुस्तक लॉन्च हुई है। यह पुस्तक किसने लिखी है? अनीता पीटर ने। बिग लिटिल बुक अवार्ड 2020 किसने जीता है? तो ये राजीव ईपे ने और सुभद्रा सेन गुप्ता ने, ठीक है। बिग लिटिल बुक अवार्ड 2020 राजीव ईपे, सुभद्रा सेन गुप्ता। बच्चों के साहित्य के लिए सुभद्रा सेन गुप्ता और राजीव इपे की पुस्तक और चित्रों के माध्यम से उन्होंने उनके द्वारा दिए गए महत्वपूर्ण योगदान के लिए बिग लिटिल बुक अवार्ड 2020 से सम्मानित किया गया है। तो साथियों, आज का Current affairs यहीं पे समाप्त होता है। जाते जाते एक खबर, प्लास्टिक मुद्रा जारी करने वाला पहला देश ऑस्ट्रेलिया बना है। और दूसरा खबर है, अहमदाबाद का छह वर्षीय ये अहराम अरहाम ओम तलसानिया, ठीक है, अरहाम अरहाम ओम तलसानिया दुनिया का सबसे छोटा कंप्यूटर डेवलपर बना है, ठीक। सो इसी के साथ आज का Current affairs यहीं पे समाप्त होता है। कल फिर हाजिर होंगे, तब तक के लिए गुड लक, आपका दिन शुभ हो।